Welcome back to my youtube channel जी हाँ दोस्तों true caller का कुछ अनोखा अपडेट आ चुका है जिसके लिए सभी लोग थे बेकरार जी हाँ दोस्तों यहाँ पे हम बात कर रहे हैं true caller full screen के बाद कई सारी दिक्कते आ रहे थी आप सभी के सामने लेकिन जो है दिक्कत अपसॉल्व होने वाली हैं तो यहा आपके true caller full screen में जब आप कहीं पे phone करते हैं तो call recording का भी option नहीं आता है जी हाँ दोस्तों आज की सारी problem आपकी solve होने वाली है इस वीडियो में इसके पहले मैंने एक वीडियो बनाय था full call screen को लेके और classic pop-up को लेके जिस पे बहुत सारा आपका प्यार मिला तीन लाग से भी अधिक ब्यूज उस वीडियो पे आए तो वो आई बटन में है आप उस वीडियो को देखके अपना full screen और classic pop-up को सही कर सकते हैं जी हाँ दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे true caller का अनोखा अपडेट आखिर है क्या तो दोस्तों यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको true caller का अनोखा अपडेट जी हाँ दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं call recording जी हाँ दोस्तों true caller में call recording का फीचर आ चुका है जो की बहुत ही जबर जस्त फीचर है दोस्तों सभी को बेसबरी से इंतिजार था जी हाँ दोस्तों यहाँ पे हम बात करते हैं पहले आपको जो है पा करने को option मिलता था तो यहां पे दोस्तों अभी जो update आ चुका है call recording का जैसे हम अपने phone पे किसी phone से करते हैं और यहां पे अभी हम दिखाते हैं कि कैसा phone का interface आ रहा है तो यहां पे दोस्तों मेरे पे call आने लगा और यहां पे दोस्तों देख सकते हैं यह call कुछ इस प्रकार से आता है तो यहां पे मैं इसको करता हूँ यहां पे receive करने के बाद दोस्तों आपको अब यहां पे कई जादा option मिलते हैं कई सारे options मिलते हैं जी हां दोस्तों पहला option आपको mute का मिलता है दूसरा keypad का तीसरा speaker का चौथा head call पाँचवा hold यहां पे एक option message का बढ़ाया गया उसके बाद दो यहां पे सातों option बढ़ाया गया सबसे बहतरीन वो rec call recording का बढ़ाया गया जी हां दोस्तों यहां पे देख सकते हैं call recording अपने true caller से कर सकते हैं हलाकि अभी video call का यहां पे option नहीं आया जो कि कुछ phone में होता है video call का भी option लेकि यह नहीं आ जल्द हो सके वो भी देखने को मिल जाए यहां पे हम बात करते हैं call recording को enable कैसे करना है तो यहां पे हम phone को करते हैं cut और यहां पे आपको बताते हैं कि call recording enable कैसे करें तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आपको true caller पे जाना है, true caller पे जाने बाद आपको call recording पे चले जाना है, यहाँ पे आने के बाद simple सा कुछ ज़्यादा इधर उधर नहीं करना है, आपको यहाँ पे setting का option मिल दा होगा, setting के option पे जाने के बाद यहाँ पे auto record का option मिल दा होगा, इस पे दोस्तों देख सकते है all calls will be auto recorded once call is started यहाँ पे आपको इसको on कर देना है और दूसरा option जो आपको यहाँ पे मिला है so call recorded notification इसको आपको off कर देना है इससे क्या होगा जब आप call recording करेंगे मतलब जैसे आपने किसी को phone दे दिया तो इसको पता नहीं चलेगा किसमें call recording भी हो रहा जो कि अपने हिसाब से set कर सकते है देखने में कहीं अच्छा भी लगता है कहीं अच्छा नहीं लगता है बंदे ने call recording लगा रखी है और दोस्तों यहाँ पे तीसरा option जो है storage का भी यह so नहीं हो रहा है यहाँ पे दोस्तों इसे मैं on ही रखने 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 देता हूँ और यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले इसको आपको on कर लेना है अब दोस्तों यह हो गया आपका पूरा setting अब आपके पास जो भी call करेगा वो आपका call record होगा यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूँगा अगर आपको यह feature नहीं मिलाए तो सबसे पहले आपको प्ले इस्टोर में जाना होगा आपको यहाँ पे true caller लिखना होगा true caller जैसे ही आप यहाँ पे लिखते हैं true caller को आपको simple सा यहाँ पर अगर update का option है तो आप update करना है update का option नहीं है दोस्तों तो आपको update नहीं करना है फिन आपको यह option मिल गया होगा तो simple से आपको true caller को अपने एक बार चेक करना है कि आपका true caller update है या नहीं है अगर आपका TrueColor अपडेट नहीं है दोस्तों तो Fatax TrueColor को अपडेट कर लें और यहां से दोस्तों आपको आखे TrueColor के जो है Call Recording को आन कर लेना है जी हां दोस्तों यहां साइड पे आना है और TrueColor Call Recording को आपको आन कर लेना है तो दोस्तों उमीद करता हूँ वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आयोगी वीडियो पसंद आते हैं वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें